सभी को मेरा जय श्री कृष्ण। आज हम ऐसी रंगोली सीखेंगे। उससे पहले मैं कुछ बातें आपको ऐसी बताऊंगी जो आपकी गलती हो रही है और हम बेसिक्स से शुरू करेंगे, क्योंकि बहुत लोग वही वही गलती कर रहे हैं। एंड सबसे पहले लाइन को ऐसे खींचना है धीरे धीरे और आगे हाथ बढ़ाना है। मैं जैसे फटाफट बनाती हूँ, अभी आप नहीं बना पाओगे, आपको हाथ को धीरे धीरे खींच के ही लाइन की प्रैक्टिस करनी है। जब लाइन आएंगी तभी बाकी डिज़ाइंस बनाना इजी होगा। लाइंस पॉइंट, हमारा पहला पॉइंट था पॉइंट, दूसरे दिन हमने लाइन सीखी, कल हाफ सर्कल और साथ में दो तुर्रे, ये वाला एक तुर्रा और दूसरा, इसको तुर्रे बोलते हैं, ठीक है। अगली बार मैं फिर बोलते समय ऐसे बोलूँगी ये एक और वो। आज हम हमारा चौथा दिन है और हम आज सीखेंगे full circle, ठीक है। ये देखो फर्स्ट सर्कल में जैसा उड़ा है वैसा उड़ाना नहीं है, ऐसे बढ़िया से सर्कल बनाने की, छोटे बड़े बड़े सर्कल बनाने की आपको आज प्रैक्टिस करनी है। जब सर्कल बनना शुरू होगा तो बाकी की चीज़ें आराम से बनना शुरू होगी, बहुत सारे डिज़ाइंस बनाने का सीखोगे। तो देखो एक सर्कल बनाया, फिर हाफ सर्कल की प्रैक्टिस करना है इस टाइप से, और जो तुरा बनाने का सिखाया था इस टाइप से सबको ज्वाइन कर दिया तो बहुत सुंदर सी छोटी सी डेली के लिए, जो डेली बनाते हैं उनके लिए रंगोली तैयार हो गई। या बच्चे हैं तो ऐसी छोटी सी रंगोली बनाओ, बहुत सुंदर दिखती है। इसमें आप कलर कर सकते हो, सेंटर में, आजू बाजू में जो तुर्रे है उसमें आपकी मर्जी है कि आपको कहाँ कलर करना है और कौन सा कलर करना है, ठीक है। और कलर करने का तरीका हाथ से छोटा थोड़ा भी कर सकते हो, दो उंगली से, या फिर छलनी से भर के भी कर सकते हो, वो तो हम बाद में अच्छे से सीखेंगे। आप इस तरीके से इसको कंप्लीट कर सकते हो। तो आज इसका एक फ़ोटो आएगा मुझे। और अब मैं आपको बता रही हूँ जो लोगों की गलतियाँ हो रही है, ये जो डॉट्स है ये इतने डिस्टेंस में रहने चाहिए, थोड़े से, बहुत चिपका चिपका के बना रहे हैं तो वो अच्छे नहीं दिखते। फिर जो धीरे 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 आपको इसको स्ट्राइक करना है, धीरे, और सबको सेम इस तरीके से स्ट्राइक करें। नहीं स्ट्राइक कर जम रहा तो ये भी तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। धीरे धीरे इस टाइप से भी बहुत सुंदर फ्लावर्स बनते हैं। तो कोई भी चीज़ इस्तेमाल करो, पहले उसकी प्रैक्टिस करो। अब हम एक स्वस्तिक बनाना बताऊंगी आज आपको लाइंस की प्रैक्टिस से। देखिए क्या किया, प्लस साइन बनाया, फिर नीचे से हाफ सर्कल लेके हाथ को घुमाया। देखिए अंदर साइड से आपको बता रही हूँ, हाफ सर्कल लेके ऐसा घुमाया, ठीक है। खड़े होके रंगोली बनानी है, हाफ सर्कल लेके ऐसा घुमाया, ठीक है। ये देखिए ऐसा हमारा सुंदर सा स्वस्तिक रेडी हो गया। अब इसको आप कलरफुल भी बना सकते हो, इसमें मोली कलर जैसे रेड और येलो इस्तेमाल कर सकते हो। और एक पॉइंट, जब भी रंगोली दरवाजे में बनाओ तो उसके ऊपर कलर डालना मत भूलना, कलर डाले बगैर रंगोली पूरी नहीं होती है। देखिए अब हमने बारीक बारीक बड़े छोटे छोटे डॉट्स देके इस रंगोली को इस टाइप से पूरा कर दिया। तो बहुत सुंदर सा स्वस्तिक बनाया है। इसमें डिज़ाइन आप अलग अलग तरीके से बना सकते हैं। तो लाइंस हाफ सर्कल से ही हमारे बढ़िया सी स्वस्तिक बन गई। तो आज स्वस्तिक की प्रैक्टिस करेंगे। तीसरा है, काफ़ी छोटे बच्चों के मैसेज थे कि मैम हमारे लिए कुछ अलग बताओ, तो मैं बच्चों के लिए बता रही हूँ स्पेशल बैंगल वाली रंगोली। बैंगल यूज़ करके फ्लावर्स बना सकते हैं। मैं अभी वाइट कलर से बता रही हूँ, आप कलरफुल बना सकते हो। दो कलर का इस्तेमाल, डॉट्स अलग कलर से, कलर अलग कलर से भर सकते हो, वो आपकी मर्जी है कि आप कैसा फ्लावर बना रहे हैं। अब देखिए हमारी pencil यूज़ करना है, जो डॉट है उसके सेंटर से, बीच से एक गोल करके एकदम सेंटर में लाना है, खींचना है रंगोली को हल्का सा, पर कहाँ से खींचना है, बाहर से नहीं, अंदर से, बीच में से, तो वो सुंदर दिखता है फ्लावर। बहुत अलग अलग ऐसे ही pencil और बैंगल से बहुत फ्लावर बनते हैं। अब मैं लीफ बनाना बता रही हूँ आपको कि कैसे इजीली छोटे बच्चे भी लीफ बना सकते हैं। एक डॉट बनाना सीखना ज़रूरी है, पर फिर चम्मच से इसको ऐसा थोड़ा सा दबाया जिससे उसका शेप लीफ वाला बनेगा। अब pencil या पेन की सहायता से एक बीच में और आजू बाजू में छोटी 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 लकड़ियाँ जैसे बनाई तो हमारी लीफ रेडी हो गई। ऐसे आप सुंदर बहुत सारे फूल, बहुत सारे लीव्स बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैं ये सारी चीज़ें कम बनाती हूँ, क्यों? क्योंकि इसमें बहुत टाइम लगता है और मुझे थोड़ा स्पीड की आदत है, इसमें ये सब चीज़ें करने के लिए टाइम लगता है, क्योंकि धीरे धीरे करना पड़ता है ये सब चीज़। आप भी करके देखिए, अच्छे बनेंगे, आपके बच्चों के भी बन सकते हैं और बहुत एजेड लोग हैं वो भी बहुत आसानी से बहुत सुंदर फ्लावर एंड लीफ बना सकते हैं by using bangles and pencils. तो कलरफुल बनाइए, सिंपल बनाइए, कैसे भी बनाइए। और अब हम हमारी मेन रंगोली की तरफ मुड़ते हैं। मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे सर्कल बनाते हैं। एक रस्सी लेकर उसको गठान बांध लिया ऐसा, जिसके अंदर चौक फंस जाएगा। एक और थोड़े दूर पे गठान लगा लेंगे, जिससे हमको पता चलेगा वो गठान सेंटर रहेगी। जनरली हम जब छोटे बच्चे थे तब हम बाय यूजिंग चॉप एक सर्कल बनाते थे, वैसे ही चॉप में pencil लगाते थे एक साइड में, वैसे ही हमने यहाँ चौक में चौक लगाया है रस्सी में। एक पॉइंट डिसाइड कर लेंगे और वो पॉइंट के ऊपर वो जो गठान बनाई हुई है वो रखेंगे और दूसरी साइड में हमारा चौक फंसे हुआ गठान रहेगी। देखिए, और आपको वो गट, जो गठान है उस पर अंगूठा रखना है और ऐसे घूमना है, ठीक है। इसलिए मैं बोल रही थी पहले दिन से कि प्रैक्टिस करते समय इस टाइप से ही प्रैक्टिस करें, रंगोली ऐसी ही बनानी पड़ती है पूरी, ठीक है। ये बन गया हमारा एक। फिर हमको छोटा करना है तो वो जो हमने गठान बानी थी उसको थोड़ा सा और दूर हम डिस्टेंस कम कर देंगे दोनों के बीच में का डायमीटर, और फिर घूमेंगे। देखिए इस तरीके से, ऐसे घूमोगे तो ही बनेगी, नहीं घूमोगे तो सर्कल अच्छे नहीं बनेंगे। जितना बड़ा सर्कल बनाना है, हाँ बहुत बड़ा सर्कल बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, किसी को वो वाले डॉट के ऊपर, जो सेंटर वाले डॉट पे हाथ रखना पड़ेगा। और छोटे सर्कल बनाने हैं तो ये सिंपल तरीका है। अब देखिए काफ़ी लोग बोलेंगे चौक नहीं है तो, तो चौक नहीं है तो क्या करना है, वो जो गठान बनाई थी उसमें अंगूठा फंसाना है और ऐसे ऐसे रंगोली से भी आप सर्कल बना सकते हैं। बस ये है कि इससे सफ़ाई थोड़ी कम आती है, क्योंकि सब टाइम बराबर गिरता नहीं है। तो आप चौक से बनाइए, रंगोली से बनाइए और ऐसे सर्कल बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। उसके बाद कैसे बनानी है रंगोली, देखिए राइट हैंड लेफ़्ट हैंड में और इतना डिस्टेंस, लेफ़्ट हैंड में हमारा क्या है, जो कटोरा है जिसमें रंगोली है, और राइट हैंड से झुक के कमर से नीचे पैरों में डिस्टेंस डेढ़ से दो फुट का, और उस इसे झुक कर आपको रंगोली बनानी है। पहले दिन से मैं बोल रही हूँ कि झुक कर बनाने की प्रैक्टिस करो, बैठकर संस्कारभारती रंगोली बनती नहीं है। सुंदर से डॉट्स बना लिए, मैं विदाउट कलर रंगोली बता रही हूँ प्रैक्टिस के लिए। आज आपको भरना है तो आप इसमें कलर भर के प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए लाइंस जो हमने फर्स्ट सेकेंड डे सीखी थी, लाइंस बड़ी छोटी छोटी छोटी, ऐसे ही हम तीनों साइड से चारों साइड से लाइंस बनाएंगे। बहुत आसानी से बहुत से बड़ी से बड़ी आप रंगोली बना सकोगे। क्लास आप अच्छे से कंटिन्यू करोगे तो। और अपने फ्रेंड्स फैमिली में बताइए कि क्लास चालू है, उनको वीडियो शेयर कीजिए, वो भी सीख सके। क्योंकि मैं चाहती हूँ इस दिवाली घर घर रंगोली बने और घर घर में खुशियाँ आए कलर्स की तरीके से। तो और हाथों से बने रंगोली तो वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब देखिए हम इन सबको डॉट से ज्वाइन कर लिए। आप इसकी जगह कुछ सर्कल भी बना सकते हो। अब देखिए ये दो जो है इसको मैं इस टाइप से ज्वाइन करूंगी। मुझे प्रैक्टिस है इसलिए मैंने इस टाइप से इसको ज्वाइन कर लिया। आप पहले उसको चौक से बना लीजिए दोनों को और फिर वहाँ पे हाफ सर्कल का प्रैक्टिस हो रहा है। बिग हाफ सर्कल, देखिए कैसे खड़े होना है हमको, दो पैर पे ऐसे और बीच में से राइट लेफ्ट से लेके राइट तक के गोल करना है। अब हमने जो तुरा बनाया था वो तुरा यूज़ किया है और ये बन गया। तो सारी चीज़ें वही है जो मैंने तुमको सिखाई है। ओम बनाया सेंटर में, फिर बारीक छोटी छोटी लाइन, फिर तुरा, फिर मैंने आपको स्ट्राइकर वाली रंगोली बताई थी वो बनाई। ये देखिए डॉट बड़े छोटे छोटे जो सेकंड डे बताए थे वो यूज़ किए, यानी जो जो यूज़ किया है उसको कैसे अरेंज करना है ये आज आपको मैंने सिखाया। अब हम सवस्तिक बनाना सीखे आज, उस टाइप का सवस्तिक बनाइए या अलग सवस्तिक बनाइए। देखो संस्कारभारती रंगोली है, इसमें सारी भगवान की चीज़ें जो आती है वो है। दिया बना रही हूँ, दो छोटे हाफ सर्कल, एक बड़ा हाफ सर्कल और एक जोत, दिया रेडी। बहुत इजी है, एक हाफ सर्कल, दूसरा हाफ सर्कल और दिया रेडी हो जाता है तीन हाफ सर्कल में तो। और बहुत आसानी से आप ये रंगोली बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और सारे वीडियो देखने हैं तो मेरे चैनल को घंटी बजा के रखिए, जब भी वीडियो आएगा तो आपको देखने को मिलेगा। चलो फटाफट से अभी फोटोज भी।